Hello viewers, welcome back to my kitchen. आज हम लोग बनाएँगे गाठिया पापड़ी नमकीन, जो गुजराती डिश है, लेकिन सबका बहुत ही पसंद है। स्पेशली टी और कॉफ़ी के साथ तो बहुत ही अच्छा जमते हैं और बनाना भी बहुत ही आसान है और स्टोर भी करके रख सकते हैं ज़्यादा दिन। तो चलिए हम लोग बनाना स्टार्ट करें। बनाने के लिए मैंने एक कप ग्राम फ्लावर लिया। आप जितना क्वांटिटी बनाना चाहते हैं उसी हिसाब से मेज़रमेंट कर लीजिए। इसका साथ मैंने आजवान लिया। आजवान को ज़रूर डालिए, इसको हाथों में अच्छा से क्रैश करके इसका अंदर डालना है। आजवान ज़रूर डालना है, इसको बहुत ही इम्पोर्टेंट मसाला है। उसका बाद मैंने ब्लैक सीड डाल रही हूँ, जिसको ऑनियन सीड कहते हैं और कालिंजी भी कहते हैं। और सॉल्ट भी डाल रहे हो, सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट डालिए, क्योंकि हम लोग चाट मसाला डालेंगे उसमें भी थोड़ा सा नमक होती है, इसलिए नमक थोड़ा सा सावधान से डालिए। और उसका बाद हम लोग इसको थोड़ा सा ब्लैक पेपर लेंगे, इसको अच्छे से क्रैश करके लेंगे। इसका पाउडर बिल्कुल यूज़ नहीं करेंगे, क्योंकि क्रैश करके डालने से ही इसको टेस्ट और फ्लेवर बहुत ही अच्छा आते हैं, इसलिए थोड़ा सा क्रैश करके ही डालना है। आपका जितना तीखापन पसंद है आप उतना ही डालिए। इसका साथ आप चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, आपका ज़्यादा तीखापन पसंद है तो, और हल्दी पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने उतना कलर पसंद नहीं है इसलिए मैंने नहीं डाला। अब इसको मिक्स करके साइड में रखना है। और मैंने आधा कप पानी लिया, जिस मेज़रमेंट से मैंने बेसन लिया था उसी कप का ही आधा कप पानी लिया और थ्री टेबल स्पून मैंने ऑयल डाला और थोड़ा सा बेकिंग सोडा इसमें डालूँगी, जिसको मीठा सोडा भी कहते हैं। इसको बेकिंग सोडा को हाफ टी स्पून ऐसा डालना। डाल के इसको एक सेकेंड मिक्सी में चला लेना। चलाने के बाद इसको ऐसा टेक्सचर आएँगे जैसे मिल्क जैसे हो जाएँगे। उसको हम लोग बेसन से मिला के एक सॉफ्ट डो बनाना है। तो इसको ग्रेजुअली मिक्स करते रहिए, ज़्यादा एक साथ डालेंगे तो पानी ज़्यादा भी हो सकते हैं, क्योंकि बेसन में ज़्यादा पानी नहीं लगती है। तो अब देखिए हम लोग का पानी थोड़ा बच गई और इसीलिए देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट डो बन गई ना, ऐसा ही टेक्सचर होना चाहिए। इसको ऐसा मिक्स करके हम लोग साइड में थोड़ा टेन मिनट्स के लिए रख देंगे। दस मिनट के हम लोग इसको फूलने के लिए रख देंगे। तो हम लोग फ्राई करने का टाइम पे इसमें ज़्यादा ऑयल नहीं लगेंगे, ये ज़्यादा ऑयल नहीं पियेंगे। इसका साथ मैंने पिंच ऑफ हींग डालेंगे, हींग ज़रूर डालिए। मैंने पहले भूल गई इसलिए अभी इसी टाइम पे डाल रही हूँ, लेकिन ड्राई इंग्रेडिएंट्स के साथ मिक्स करेंगे तो उसको अच्छा रहते हैं और भी फ्लेवर अच्छा आते हैं। तो ऐसे कोई बात नहीं है, आप लास्ट में भी डाल सकते हैं। मैंने भूल गई थी इसलिए आप जब लोग भूल जाएंगे तो ऐसा कर सकते हैं।
इसका साथ अभी डो को हम लोग इसका अंदर, मशीन का अंदर डालेंगे। मशीन का अंदर जो प्लेट रहते हैं ना, वो जो शेप का चाहते हैं उसी शेप का चेंज कर सकते हैं। इसका साथ बहुत सारे डिज़ाइन प्लेट आते हैं, तो आपका जो मन चाहे शेप आप बना सकते हैं। तो मैंने वो पसंद आई तो मैंने इसी प्लेट को इसका अंदर डाल के उसी शेप का ही मैं बनाऊंगी, जैसे गठिया का शेप। इसका बाद मैंने डो को इसका अंदर मशीन का अंदर डाल रही हूँ। आप चाहे तो पहले मशीन को थोड़ा सा ग्रीस भी कर सकते हैं ऑयल से, बट मुझे नहीं करना चाहिए, नहीं करना लगा तो ऐसा मैंने डाल दिया। आप चाहे तो आप थोड़ा सा ग्रीस करके उसका बाद आप डो को डाल सकते हैं। तो आप देखिए जितना हो सके आप डाल के इसको क्लोज़ करिए, तो क्लोज़ कीजिए तो क्या है ना, बार बार इसको ओपन करने का ज़रूरत नहीं है और एक साथ आप बहुत ज़्यादा बना पाएंगे। अब देखिए हम लोग को भर लिया, अभी इसको क्लोज़ कर देंगे हैं और हम लोग फ्राई करेंगे। तो हम लोग फ्राई करने के लिए ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया। अभी ऑयल थोड़ा सा गर्म हो गया, ज़्यादा गर्म नहीं होना, मीडियम गर्म होना, क्योंकि इसको मीडियम फ्लेम में ही फ्राई करना है। ज़्यादा हाई फ्लेम में करेंगे तो इसको जल जाएंगे और अंदर से कच्चा रहने का चांसेस होती है। आप मीडियम लो फ्लेम में करेंगे तो उसको फूलेगा नहीं, इसीलिए मैंने मीडियम फ्लेम के हार्ड टाइम बोलती है, मीडियम फ्लेम में आप पकाइए तो इसको फूलेगा भी और सेम एक साथ उसको क्रंची एंड क्रिस्पीनेस भी आते हैं। अब देखिए अब दोनों साइड हम लोग अच्छा से फ्राई कर लिया। फ्राई करने के बाद हम लोग इसको देख रहे हैं कितना अच्छा साउंड आ रहा है ना, इसका मतलब ये बहुत ही क्रंची एंड क्रिस्पी बन गई। तो उसी हिसाब से मैं यानी अभी पापड़ी बना रही हूँ, तो मैंने उसको प्लेट चेंज कर लिया। पहले वाला जो प्लेट का शेप था उसको चेंज करके मैंने पापड़ी वाला शेप लगा दिया, लेकिन उसको उस टाइम मेरा कैमरा मिस कर गया उसको देखा चेंज करने का टाइम पे। तो आप पापड़ी वाला वो झाड़ा जो आती है उसको आप चेंज कर लीजिए, आप ऐसा चाहते हैं तो, नहीं तो आप एक ही शेप का और स्टाइल का भी बना सकते हैं, आपका मर्ज़ी है। लेकिन मुझे थोड़ा पापड़ी वाला अच्छा लगती है, इसको देने में भी कोई गेस्ट आ जाए तो उसको देने में भी बहुत ही अच्छा लगते हैं, इसलिए मैंने पापड़ी वाला पसंद करती हूँ। तो इसको चेंज कर लिया। उसको आप मशीन लेंगे तो उसका साथ बहुत सारे शेप आएंगे, आपको जो शेप अच्छा लगते हैं उसको आप बना सकते हैं। और इसको बहुत दिन तक स्टोर भी कर सकते हैं, टेन फिफ्टीन डेज़ तो आराम से, कोई कोई एक महीने भी इसको आराम से जैसे स्टोर करके एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। और जब भी आपको मन चाहे आप निकाल के खा सकते हैं। अब देखिए कितना अच्छा से हम लोग एकदम गोल्डन कलर होने तक हम लोग अच्छा से फ्राई कर रही हूँ। इसको जल्दी मत कीजिए, थोड़ा थोड़ा करके आप फ्राई कीजिए। आप देखिए कितना क्रंची एंड क्रिस्पी बन गई ना, ज़्यादा हाई फ्लेम में नहीं करना है। आप देखिए एकदम बहुत ही अच्छा पापड़ी बन गई हमारा। तो इसको आप लोग बना के चाय का साथ सर्व कर सकते हैं, कोई भी गेस्ट आ जाए तो उसको सर्व कर सकते हैं। Thank you for watching.